वो टीवी पे आपको नहीं दिखा, वो हमें दिख रहा था पीछे से खेर, सवाल ये सबसे पहला, सबसे पहली बात अंदर कैसे आए? सिक्यूरिटी ब्रीज की बात हुई सही है? अंदर कैसे आए? पार्लमन्ट के अंदर, वो गैस का सिलिंडर ले आए? अगर गैस का सिलिंडर ला सकते थे, तो कुछ और भी ला सकते थे? दूसरा सवाल, सिक्यूरिटी ब्रीच का सवाल तो है, मगर दूसरा सवाल भी है, उन्होंने ये प्रोटेस्ट क्यों करी? उसका कारण क्या था? बेरोजगारी देश में भयंकर बेरोजगारी इस देश का युवा आज रोजगार नहीं पा सकता है मैंने किसे से कहा, जो सर्वे करते हैं, मैंने किसे से कहा, एक काम करो एक काम करो, एक छोटा सा सर्वे करो किसी भी शहर में चले जाओ, छोटा सा सर्वे करो, पता लगाओ कि हमारे जो युवा हैं, हिंदुस्तान के भईया ठहर जाओ, हिंदुस्तान के जो युवा हैं ये जो आपने सेलफोन पकड़ रखे हैं इस पे दिन में कितना घंटा मतलब इंस्टाग्राम पे, फेस्बुक पे, ट्विटर पे कितने घंटे रहते हैं, मैंने ये सवाल पूचा और छोटे सी सर्वे करा दी, कोई बड़ी सर्वे नहीं पर चेक करने के लिए मैं हरान हो गया साड़े साथ घंटे जवाब मिला, साड़े साथ घंटे युवा, फेस्बुक पे, इंस्टाग्राम पे ट्विटर पे, इमेल पे, अपने फोन पर जैसे देखें, यहाँ पर सारे के सारे लोग फोन लिए हैं, पकड़े हुए हैं, देख रहे हैं साड़े साथ घंटे नरेंद्र मोधी जी की सरकार में हिंदुस्तान का युवा सेल्फोन पर एठा है क्यों? क्यों क्यों क्यूंकि नरेंद्र मोधी जी ने उसको रोजगार नहीं दिया है रोजगार उससे चीन लिया है और उसको एक ही रास्ता दिया है सेल्फोन पर इंस्टाग्राम को मतलब देखते रहो 24 गंटा देखते रहो यह हिंदुस्तान की हालत सक्ची हालत इसलिए यह जो जुवा थे जिन्होंने सिक्यूरिटी प्रीच जरूर की वो भी आपकी गलती है इसलिए वो पार्लिमंट हाउस में कूद कराए यह भावना हिंदुस्तान के हर युवा के दिल में है अब देखिए मीडिया में मीडिया में यह बात नहीं आई कि देश में बेरोजगारी है नहीं मीडिया ने देश में बेरोजगारी की बात नहीं की मीडिया क्या कहती है میडिया कहती है कि पारलमन्ट के बाहर सांसद लोग बैटे थे वहाँ पे राहुल गांदी ने विडियो ले लिया मतलब इन्हों ने ये नहीं कहा कि 150 सांसदों को बाहर कर दिया पारलमन्ट के बाहर कर दिया ये सवाल मीडिया नहीं पूछा क्यूं किया कैसे किया अमिच शाज से सवाल पूचा कि भईया आप हो मिनिस्टर हो ये दो युवा जंप करके कैसे आ गए बेरोजगारी पर दो सवाल पूचे और 150 लोगों को उठा के बाहर कर दिया मीडिया ना बेरोजगारी की बात करती है दियान इदर उदर कराती है ये जो 150 लोग हैं किसी ने अपने बाशन में पहले बोला ये सिर्फ व्यक्ति नहीं है ये हिंदुस्तान की जंता की आवाज है हर एंपी लाकों वोट लेके आता है आपने सिर्फ 150 लोगों का अपमान नहीं किया आपने हिंदुस्तान की 60% जंता का मूँ बंद किया है ये सचाई है और आप सोचते हो की आप हिंदुस्तान की जंता को डरा दोगे धमका दोगे आप अगनीवीर योजना लाए लाए हिंदुस्तान के युवाओं के हाथ से आपने देश भक्ति की जो फिलिंग होती है वो आपने चीनी जब युवाओं कड़े हुए और कहते हैं हम अगनीवीर के खिलाफ हैं तो आपने विडियो कैमरे से उनके चेहरे देखे और उनको कह दिया कि भईया अगर आपने अगनीवीर के बारे में कुछ बोला आपको हम सरकारी नौकरी नहीं देंगे तो आप सोचते हो आप हिंदुस्तान के युवाओं को डरा सकते हो आप सोचते हो कि आप मीडिया को कंट्रोल कर सकते हो आप सोचते हो कि आप देश का पूरा का पूरा धन अदानी जी जैसे दो तीन लोगों को देश सकते हो आप हिंदुस्तान को नहीं समझे आप हिंदुस्तान के युवाओं को नहीं समझे